नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर आपके सामने इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 57 और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है? हमारा टॉपिक है polarization, electric field of polarised object and bound charge. इन तीन टॉपिक में से जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है वो कौन सा वाला होने वाला है? हमारे पास bound charge होने वाला है। या मैं इसको ऐसे ही बोल सकता हूं, अभी तक हमने इलेक्ट्रिक फील्ड इन मैटर में जितने भी टॉपिक पढ़े हैं उन टॉपिक में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा वाला है हमारे पास? bound charge है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमारे यूनिवर्सिटी के एग्जाम में भी आ सकता है और GATE में और जैम में भी आ सकता है और कभी-कभी नेट में भी आ जाता है। ठीक है, तो यहां से क्या आएगा, आपको एक डाइलेक्ट्रिक दे देगा और उस डाइलेक्ट्रिक के लिए आपको polarization दे देगा और आपसे बोलेगा कि bound charge क्या करो, फाइंड करो। और यहां पर भी वो ऐसे ऐसे बोलेगा कि surface bound charge फाइंड करो और volume bound charge क्या करो, फाइंड करो। तो आप समझ ही गए होंगे कि यहां पर दो टाइप के bound charge आएंगे, एक क्या होगा हमारे पास surface bound charge और एक क्या होगा हमारे पास volume bound charge. ठीक है, तो फटाफट आपका जो पहला टॉपिक है वो क्या होने वाला है, polarization होने वाला है। तो फटाफट रोज की तरह क्या करो, कॉपी पेन निकालो और हेडिंग डालो क्या, polarization. अब polarization को पढ़ने से पहले हमको जो पिछला लेक्चर है उनका क्या लेना पड़ेगा, सारा लेना पड़ेगा। एक बार थोड़ा डिस्कस कर लूं, पिछले लेक्चर में क्या डिस्कस किया था हमने। हम कुछ ऐसा पढ़ रहे थे कि जब भी हम किसी एक एटम को या फिर न्यूट्रल एटम को या बोल सकते हैं किसी एक डाइलेक्ट्रिक मटेरियल के एटम को हम कहां रखते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में रखते हैं, तब उस एटम का चार्ज क्या हो जाता है, डिफॉर्म हो जाता है। और डिफॉर्म होने के बाद वो एटम किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एक टाइनी डायपोल या बोल सकते हैं बहुत छोटे से डायपोल में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। ये बात हम कब कर रहे हैं, जब हमारा एटम कैसा हो, नॉन पोलर हो, यानी उसका खुद का कोई डायपोल मोमेंट नहीं हो। लेकिन हमने यहां पर एक और चीज डिस्कस किया था जहां पर हम क्या बोल रहे थे कि हमारे पास कुछ ऐसे मॉलिक्यूल या फिर कुछ ऐसे एटम है जिनके पास क्या है, खुद का कुछ डायपोल मोमेंट है। तब हम जब इस टाइप के एटम को कहां रखते हैं, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में रखते हैं, तो ये क्या कर जाते हैं, रोटेट कर जाते हैं, क्योंकि इनमें क्या लगता है, एक टॉर्क लगता है और किसके अलाइन हो जाते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में क्या हो जाते हैं, इस तरीके से अलाइन हो जाते हैं। ठीक है, जिसको हमने क्या बोला था, रोटेटिंग बोला था, या बोल सकते हैं deformation of charge by rotating बोला था। और जहां पर हमको इस तरीके से खींच के डायपोल मिलता है उसे हमने क्या बोला था, deformation of charge by stretching बोला था। ठीक है, ये मैंने पढ़ चुके हैं हम पहले, इसको थोड़ा हमने क्या कर लिया, रिकैप कर लिया। अब देखो, अब देखते हैं कि polarization क्या है। देखो ध्यान से देखो, जैसे कि हमने एटम के बारे में पढ़ा तो इसका मतलब उस एट, वो एटम किससे में, सॉरी वो एटम मिलकर क्या बनाएगा, एक मटेरियल बनाएगा। तो मैं अज्यूम कर लेता हूं कि मेरे पास क्या है, यहां पर इस तरीके से एक मटेरियल है। ठीक है, कैसा मटेरियल है, एक डाइलेक्ट्रिक मटेरियल है, ऐसा बोल दिया। ठीक है, ओके, और दो बोल दिए मैंने, एक मैंने बोल दिया कैसा है, पोलर है, और एक क्या है मेरे पास, नॉन पोलर है। इसे मैं बोल देता हूं कैसा, नॉन पोलर, और इसे मैं क्या बोल रहा हूं, पोलर बोल रहा हूं। ठीक है, नॉन पोलर मटेरियल का मतलब क्या हुआ कि ये मटेरियल जिस एटम से मिलकर बना हुआ है उन एटम का अपना कोई इंडिविजुअल डायपोल मोमेंट नहीं है। यानी यहां पर जो एटम है वो एटम का पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज क्या कर रहा है, एक दूसरे को कोइंसाइड कर रहा है। पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को क्या कर रहा है, कोइंसाइड कर रहा है। ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को कोइंसाइड कर रहे हैं। एक्चुअल में क्या होगा, ये पॉजिटिव के नीचे ही नेगेटिव होगा, लेकिन मैं दिखा, आपको दिखाने के लिए जानबूझकर यहाँ पर क्या बना रहा हूँ, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों को अलग अलग बना रहा हूँ। एक्चुअल में सिचुएशन क्या है कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को कोइंसाइड कर रहे हैं। ठीक है, सेम केस यहाँ पर भी आएगा। ओके, इस तरीके की सिचुएशन होगी मेरे पास, फिर यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर ऐसे, यानी इन एटम का जो अपना खुद का डायपोल मोमेंट है वो कितना है, जीरो है। तब इस टाइप के एटम को हम क्या बोल देते हैं, नॉन पोलर बोलते हैं। केमिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने थोड़ा बहुत, ठीक है, मेरी केमिस्ट्री तो वैसे भी कमजोर है। ओके, कैसे एटम है ये, नॉन पोलर एटम है जिनका खुद का कोई डायपोल मोमेंट नहीं होता है। ओके, और इनसे मिलकर, इन एटम से मिलकर क्या है मेरे पास, एक मटेरियल यहाँ पर रखा हुआ है, यहाँ पे बोल सकते हैं एक स्लैब रखी हुई है, एक मैटर की कोई स्लैब रखी हुई है, ठीक है, यहाँ बोल सकते हैं किसी एक डाइलेक्ट्रिक की एक स्लैब रखी हुई है। ओके, यहां पर अगर मैं इसके लिए मोमेंट निकालूं, dipole moment of this slab, ये क्या है, एक स्लैब है, ये क्या है, डाइलेक्ट्रिक स्लैब है, क्या है ये कि डाइइलेक्ट्रिक स्लैब है, ठीक है। ओके, और इसका जो डायपोल मोमेंट है वो कितना होगा, जीरो होगा, ठीक है, क्योंकि हर एटम का जीरो है तो नेट का कितना हो जाएगा, जीरो होएगा। और यहां पर जो एटम है वो कैसा है, पोलर एटम है, सॉरी नॉन पोलर एटम है, कैसा है, नॉन पोलर एटम भी बोल सकते हैं, उसको मॉलिक्यूल भी बोल सकते हैं, ठीक है। अगर मैं क्या बोलूं, ये एटम नहीं हो क्या है, मॉलिक्यूल है, यानी ऐसे मॉलिक्यूल जिनका अपना खुद का कोई डायपोल मोमेंट नहीं होता है, उन मॉलिक्यूल को हम क्या बोलते हैं, नॉन पोलर मॉलिक्यूल बोलते हैं। या फिर ऐसे एटम जिनका खुद का कोई भी डायपोल मोमेंट नहीं होता है उन्हें हम क्या बोलते हैं, नॉन पोलर एटम बोलते हैं, ठीक है। नॉन पोलर एटम बोल दो या मॉलिक्यूल बोल दो, ठीक है, मॉलिक्यूल ज्यादा होता है, मॉलिक्यूल ही बोल दो, एम ए सी यू क्या क्या होता है, मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल, ओके, इस तरीके से ना। अब इधर बात करते हैं, माना अब ये जो स्लैब है किससे मिलकर बनी हुई है, पोलर एटम से मिलकर बनी हुई है, या बोल सकते हैं पोलर मॉलिक्यूल से मिलकर बनी हुई है, यानी ऐसे मॉलिक्यूल से मिलकर बनी हुई है जिनका खुद का क्या होता है, कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट होता है। यानी यहां पर मैं एटम को कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, ऐसे, तो these are atom, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, देखो एक्चुअल में यहां पर क्या होगा ना कि जो एटम का पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होगा वो एक दूसरे को कोइंसाइड नहीं करेगा, वो एक दूसरे क्या होगा, कुछ डिस्टेंस पर होगा, तभी तो वो एक पोलर मॉलिक्यूल होगा। जैसे मैं बात करता हूं किसकी, H2O, H2O क्या है, एक पोलर मॉलिक्यूल है, है या नहीं है? आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि H2O क्या है, एक टाइप का पोलर मॉलिक्यूल है। अगर मैं ऐसे अपनी अंजलि में, अंजलि मतलब ये चीज, चुल्लू भर पानी, अंजलि बोलते हैं इसको हम, जो भी है, अपने चुल्लू में एक पानी लूं यूं करके, तो जो पानी यहां पर मैंने लिया हुआ है वो क्या है एक्चुअल में, वो एक मटेरियल है, या बोल सकते हैं डाइलेक्ट्रिक बोल सकते हैं पानी को, नहीं बोल सकते, ठीक है, क्योंकि कंडक्ट उसमें इलेक्ट्रिक करंट पास करती है। ओके, तो ये क्या है, पानी है। तो ये पानी जो मटेरियल मैंने यहाँ पर लिया है, ये मटेरियल किस चीज से मिलकर बना हुआ है, पोलर मॉलिक्यूल से मिलकर बना हुआ है। समझ में आई बात? तो पोलर मॉलिक्यूल से मिल, मिलकर बना हुआ है, इसका मतलब उन मॉलिक्यूल का अपना कुछ डायपोल मोमेंट होगा, और डायपोल को हम कैसे दिखाते हैं, इस तरीके से दिखाते हैं। ओके, तो यहां पर जो डायपोल होते हैं वो क्या होते हैं, रैंडमली ओरिएंटेड होते हैं। ध्यान सुनना बात को, अभी यहां पर कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड हमने नहीं लगा रखा है, तो यहां पर जो डायपोल होंगे वो क्या होंगे, रैंडमली क्या होंगे, ओरिएंटेड होंगे, यानी किसी एक फिक्स डायरेक्शन में वो नहीं होंगे। तो कुछ इस तरीके से यहां पर हमारे पास जो डायपोल है या बोलते हैं मॉलिक्यूल है, वो इस तरीके से क्या कर रहे होंगे, एक ब्राउनियन टाइप का मोशन कर रहे होंगे, ऐसा ही बोल सकते हैं, या बोल सकते हैं रैंडम डायरेक्शन में इस तरीके से क्या होंगे, ओरिएंटेड होंगे। कब? जब यहां पर कोई फील्ड नहीं लगा रखा है, नो फील्ड। ये कैसा है मेरे पास, नो फील्ड है, और यहां पर भी क्या है मेरे पास, नो फील्ड है। समझ में आई बात इतनी? ओके, नाउ ये क्या था, एंड अब इसका डायपोल मोमेंट कितना होगा नेट। देखो यहां पर हर मॉलिक्यूल अपने जो दूसरा मॉलिक्यूल है उसके डायपोल मोमेंट को क्या कर देगा, कैंसिल कर देगा, क्योंकि यहां पर एक दो मॉलिक्यूल नहीं है, यहां पर लाखों करोड़ों मॉलिक्यूल हैं, और हर मॉलिक्यूल का जो डायपोल मोमेंट है वो डिफरेंट डायरेक्शन में क्या है, ओरिएंटेड है। तो ऐसा मतलब ऐसा कॉम्बिनेशन बनने की संभावना यहां पर 100% है कि यहां पर दो दो मॉलिक्यूल ऐसे होंगे जो एक दूसरे के डायपोल मोमेंट को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल यहां पर इसका डायपोल मोमेंट, सॉरी ये, ये इस एटम का डायपोल मोमेंट इस एटम के डायपोल मोमेंट के कारण क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। होगा नहीं होगा? आंसर है हो, हाँ जी ऐसा होगा, क्योंकि ये ऐसे है और ये ऐसे है, तो इन्हें नेट कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहां पर भी इस स्लैब का जो डायपोल मोमेंट होगा, net dipole moment P equal to, वो कितना हो जाएगा मेरा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, ओके, इतनी बात क्लियर हुई ना। अब हम क्या करेंगे, बारी बारी से इस स्लैब को और इस स्लैब को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में पुट करेंगे। अब मैंने यहां पर क्या लगा दिया है, कुछ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया है। अब हम सबको पता है कि यहां पर जैसे ही मैं यहां पर क्या लगाऊंगा, कुछ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लेटर से इस डायरेक्शन में लगा दिया मैंने कितना, ई एक्सटर्नल, कितना लगा दिया मैंने यहां पर, ई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया। और जैसे मैं यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाऊंगा, ये जो एटम है जो कैसे थे, नॉन पोलर थे, और ये कैसे पोलर मॉलिक्यूल है। ठीक है, ये कैसे मॉलिक्यूल है, polar molecule, polar molecule. Okay, जो ये नॉन पोलर मॉलिक्यूल है इनमें क्या होगी, स्ट्रेचिंग होगी। क्या होगी यहां पर, स्ट्रेचिंग होगी। यहां बोल सकते हैं पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन में जाएगा और नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड की अपोजिट डायरेक्शन में आएगा। और यहां पर ये जो मेरे पास एटम है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एक डायपोल में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। और डायपोल किसकी डायरेक्शन में आएगा हमारे पास, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में आएगा। ठीक है, ऐसा हमने पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। ओके, तो यहां पर हर एटम के साथ वही चीज होगी। तो यहां पर मुझे यहां पर क्या देखने को मिला, इस, इस तरीके से छोटे छोटे लिटिल लिटिल डायपोल हमें देखने को मिलेंगे। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे टाइनी डायपोल भी बोल सकते हैं। And these all tiny dipole are arrange in the direction of electric field. अब यहां पर सारे के सारे डायपोल सेम डायरेक्शन में अरेंज हैं, इसका मतलब इसका कुछ ना कुछ क्या होगा, डायपोल मोमेंट होगा। और एक काम करो, जो डायपोल मोमेंट है उसको स्मॉल पी से दिखाओ। ठीक है, इस पर्टिकुलर केस के लिए हम बोल सकते हैं थोड़ी देर के लिए, हम बोलते हैं तीन चार दिन के लिए जो डायपोल मोमेंट है उसको किससे दिखा दो, स्मॉल पी से दिखा दो, क्योंकि यहाँ पर एक अभी कैपिटल पी भी आने वाला है।
वो इस, इस इन दोनों में क्या हो सकता है, आपको कंफ्यूज हो सकता है। तो ये जो वाला पी है ना, ये वाला ये जिसमें पूरा है ऐसा डंडा, इसको हमने छोटा पी बोलते हैं, बड़ा पी बोलते हैं, जो भी बोलते हैं इसको आप, ठीक है। ये वाला जो पी है वो कौन सा वाला है मेरे पास, डायपोल मोमेंट वाला है। और यहाँ पर जो डायपोल मोमेंट होगा वो क्या होगा, नॉट इक्वल टू जीरो होगा, क्योंकि यहाँ पर एक दूसरे के डायपोल मोमेंट को कैंसिल नहीं कर रहे हैं। अब जब मैं यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाऊंगा तब क्या होगा बताओ, जब मैं इस पर्टिकुलर केस में इलेक्ट्रिक फील्ड लगाऊंगा तब यहाँ पर क्या होगा, रोटेशन होगा। क्या होगा, रोटेशन होगा। देखो यहाँ पर जैसे मैं इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया तो हम जानते हैं जैसे ही मैं इलेक्ट्रिक फील्ड लगाता हूं तो यहाँ पर पहले से डायपोल है, यहाँ पर जो डायपोल इंड्यूस हुए, लेकिन इसके पास, इस स्लैब के पास क्या है, डायपोल पहले से है। तो वो डायपोल क्या होंगे, जैसे उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में रखूंगा, हम सब जानते हैं डायपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने से डायपोल में क्या लगता है, एक टॉर्क लगता है, और टॉर्क कुछ इस तरीके से लगता है कि वो टॉर्क उस डायपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में अलाइन करने की क्या करता है, कोशिश करता है। यानी यहाँ पर जितने भी डायपोल हैं वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में अलाइन हो जाएंगे। तो यहाँ पर अगर मेरे पास ये क्या लगा रखा है, ये एक्सटर्नल इस डायरेक्शन में है, तो सारे के सारे डायपोल हैं वो क्या हो जाएंगे, इस डायरेक्शन में अलाइन हो जाएंगे यूं करके। क्लियर है इतनी बात, ओके ना। अब देखो तो यहां पर क्या अब डायपोल मोमेंट अब जीरो हो गया, इसका आंसर है अब जीरो नहीं है, अब इसका डायपोल मोमेंट क्या हो गया, नॉन जीरो हो गया। क्या होगा यहाँ पर इसका डायपोल मोमेंट नॉन जीरो हुआ नहीं हुआ, नॉन जीरो हुआ नहीं हुआ। देखो क्योंकि यहाँ पर तो क्या कर रहा था, एक दूसरे के डायपोल मोमेंट को वो कैंसिल कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर तो अब कुछ ऐसी सिचुएशन है ही नहीं, तो यहाँ पर जो डायपोल मोमेंट पी निकल के आया that is not equal to zero, ये क्या हो गया, नॉट इक्वल टू जीरो हो गया ना। अब यहाँ पर एक छोटा सा केस और आता है, अगर मैं ये क्या है, एक प्योर सिचुएशन है या बोल सकते हैं एक आइडियल सिचुएशन है, लेकिन एक्चुअल लाइफ में ऐसा नहीं होता है। अगर मैं फिजिकली देखूं तो फिजिकली ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है ऐसा, देखो अब अभी मैं क्या कंसिडर कर रहा हूं कि इन डायपोल के पास अभी कोई एक्स्ट्रा एनर्जी नहीं है, सिर्फ यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड है, और इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्या हुआ, ये इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में ऐसे क्या हो गए, अलाइन हो गए। लेकिन इनके पास क्या होगी, कुछ न कुछ थर्मल एनर्जी होगी, और उसकी थर्मल एनर्जी की वजह से ये पूरे के पूरे इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन में अलाइन नहीं होते हैं, कुछ एंगल में क्या होते हैं, अलाइन होते हैं, कुछ ऐसा होता है। जो रियल सिचुएशन होती है वो कुछ ऐसी होती है। ये कैसे आइडियल सिचुएशन है। अगर मैं रियल सिचुएशन की बात करूं, अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में लगा रहा हूं, ये एक्सटर्नल लगा रहा हूं, तो यहां पर ये इतना मतलब प्योरली इस तरीके से अलाइन नहीं होते हैं, थोड़ा सा क्या होता है इनमें इस तरीके से झुकाव होता है यूं करके। तो जो डायपोल मोमेंट होता है या फिर डायपोल होते हैं वो इस तरीके से अलाइन होते हैं। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि इनके पास कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी भी होती है। जैसे हमारे पास क्या होता है, इनके पास क्या होती है, थर्मल एनर्जी की वजह से कुछ ऐसा हो जाता है। ठीक है, क्लियर है बात, ओके। तो ये आइडियल केस है और ये कैसा है, रियल केस है। रियलिटी में ऐसा होता है और आइडियल केस में ऐसा होता है। और यहां पर भी जो पी होगा वो क्या होगा मेरे पास, नॉट इक्वल टू जीरो होगा। क्लियर है इतनी बात, ओके। तो देखो मेरे पास दो सिचुएशन थी, एक सिचुएशन पोलर एटम के लिए, पोलर एटम के लिए, और एक सिचुएशन यहाँ पर नॉन पोलर एटम के लिए। या बोल सकते हैं एक सिचुएशन ऐसी स्लैब के लिए, या फिर बोलते हैं ऐसी डाइलेक्ट्रिक स्लैब के लिए जो किससे मिलकर बनी हुई है, पोलर मॉलिक्यूल से मिलकर मिलकर बनी हुई है। और एक सिचुएशन किसके लिए थी हमारे पास, ऐसी डाइलेक्ट्रिक स्लैब के लिए जो किससे मिलकर बनी हुई है, नॉन पोलर मॉलिक्यूल से मिलकर बनी हुई है। और दोनों को जब मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में रखा तो दोनों मेरे को सेम चीज देखने को मिली। उनके अंदर क्या हो गए, कुछ टाइनी डायपोल इंड्यूस हो गए, और वो टाइनी डायपोल की डायरेक्शन किस डायरेक्शन में है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में है। ठीक है, ऐसा हुआ नहीं हुआ? तो मैं क्या बोल सकता हूं यहां पर, देखो एज वी प्लेस्ड, ये मिटा दूं मैं, देखो अब इंपॉर्टेंट चीज है, फ्रॉम अवर डिस्कशन, तो यहां पर लिख के चलो, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, from above discussion, from above discussion, discussion we can say that, say that when a dielectric, dielectric material, material is placed, is placed in presence of, in presence of external electric field, external electric field, electric field, electric field, then, then we get number of little dipole, then we get numbers of, numbers of little, little dipole, little dipole in, we get numbers of little dipole um, along the, या फिर directed along the, directed along the applied, applied electric field, applied electric field. Okay, and this dielectric material is known as, and this, this dielectric material में ये चीजें हुई, this dielectric, dielectric electric material, material is known as polarized material. क्या बोलते हैं उसको, polarized, पोलराइज्ड मटेरियल या फिर पोलराइज्ड, अ, मैटर भी बोलते हैं या पोलराइज्ड मटेरियल, ये बोल दो, क्या बोल दो, पोलराइज्ड मटेरियल, क्या बोलते हैं हम उसको, पोलराइज्ड मटेरियल बोलते हैं। और ये जो मेरे पास इफेक्ट देखने को मिला, इसको मेजर करने के लिए हमारे पास एक चीज होती है। देखो, this effect, this effect is measured as, is measured as, measured as polarization, measured as polarization, ठीक है। इस इफेक्ट का जो मेजरमेंट होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, polarization बोलते हैं। And this polarization represented by capital P, ठीक है, ये ध्यान देना है हमेशा हमको, कैपिटल पी और small P, small P is here dipole moment and capital P is polarization, ठीक है। अब यही चीज है इसमें, ठीक है, इसको स्मॉल पी लिखा है उसने, इसको कैपिटल पी लिखा है, और आपके पेपर में भी ऐसे ही आएगा, ठीक, किताब में भी ऐसे ही लिखा, हम तो इसके बारे में आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक। तो this is capital P which is for polarization, और इस इफेक्ट के मेजरमेंट को ही हम क्या बोलते हैं, polarization बोलते हैं। And this polarization P is defined as dipole moment per unit volume. क्या बोलते हैं इसको हम, कैसे डिफाइन करते हैं, dipole moment, dipole moment per unit volume, per unit volume, per unit volume में कितना डायपोल मोमेंट है इस स्लैब का या इस स्लैब का या इस स्लैब का, उसी को हम क्या बोलते हैं, polarization बोलते हैं। And this, this line is very very important, आपको ये लाइन क्या रखनी है, याद रखनी है, या बोल सकते हैं इसको समझ के चलना है। ओके, तो दिस इज डेफिनेशन। ये क्या है, डेफिनेशन है किसकी, polarization की। तो polarization क्या होता है, dipole moment per unit volume. इस तरीके से क्या करते हैं हम इसको डिफाइन करते हैं। और एक्चुअल में होता क्या है, ये मेजरमेंट ऑफ दिस इफेक्ट, जो यहां पर इफेक्ट हो रखा है इसका क्या है, ये मेजरमेंट है। ओके, क्लियर है इतनी बात। अब देखो, अब जो नेक्स्ट टॉपिक आता है, तो polarization खत्म हो गया। ओके, इसमें सिर्फ आपको ये, ये लाइन याद रखनी है, ये ऊपर का भूल भी जाओ चलेगा, ठीक। देखो अब इंपॉर्टेंट जो चीज है वो है हमारे पास क्या, इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ किसका, पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट, यानी जो यहाँ पर ऑब्जेक्ट मैंने बनाए थे ना, दिस इज पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट, ठीक है, उसको पोलराइज्ड मटेरियल बोल सकते हो या पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट ही बोल सकते हो, ठीक है, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। आपने ऊपर क्या लिखा है, एक डाइलेक्ट्रिक ऑब्जेक्ट लिखा है, यहाँ पे डाइलेक्ट्रिक मटेरियल लिखा है, वो आप पर डिपेंड करता है। ओके, अब हमें क्या करना है, electric field of polarised object निकालना है। देखो कैसे निकालेंगे, और यहीं से हमारे पास बॉन्ड चार्ज का क्या आएगा, bound charge का कॉन्सेप्ट आएगा। तो हिंट डालो इस तरीके से, electric field, electric field of polarised object, ठीक है, electric field of polarised object. Polarise object का मतलब क्या हुआ कि वो ऑब्जेक्ट जिसको हमने इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा और इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने के बाद, अब इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने के बाद वो क्या हो गया, पोलराइज हो गया, उसके अंदर कुछ डायपोल इंड्यूज हो गए, ठीक है। अब उसके बाद उस पोलराइज ऑब्जेक्ट के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो हमें क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि मेरे पास एक क्या थी, इस तरीके से डाइलेक्ट्रिक स्लैब थी, ठीक। अभी यहाँ पर कोई फील्ड नहीं था, जैसे मैंने यहाँ पर क्या लगाया, फील्ड लगाया कुछ, इसको कहाँ रखा हमने, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रेजेंस में रखा, तो यहाँ पर क्या हुआ, इस तरीके से डायपोल इंड्यूज हुए यूं करके। और अब यहाँ पर देखो इसके कारण, अब इस स्लैब के कारण किसी पॉइंट पर, माना यहां से आर डिस्टेंस पर कर लिया, आर डिस्टेंस पर किसी पॉइंट पी पर मुझे क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे फाइंड करेंगे, देखो इस इलेक्ट्रिक फील्ड की बात नहीं हो रही है, किस इलेक्ट्रिक फील्ड की बात हो रही है, इसके कारण जो इंड्यूस या बोलते हैं पोलराइज्ड डाइलेक्ट्रिक है या बोलते हैं पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट है, उसके कारण इस पॉइंट पी पर कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसकी बात हम करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो अब हमको थोड़ा लिखना पड़ेगा, तो लिख के चलते हैं कि लेट अस अज्यूम दैट, ऐसे लिखो, let us consider, let us consider we have, we have a polarized, polarized object, polarized object having, having polarization, polarization, polarization का मतलब क्या हुआ, dipole moment, dipole moment per unit volume, per unit volume is P। माना उसका जो polarization है वो कितना है मेरे पास, कैपिटल P है। Then we have to find, then we have to find electric field, electric field due to, due to this object, this object at point P, point P as shown in following figure, as shown in following figure, in following figure. देखो फिगर बनाए यहाँ पर, माना मैंने मेरे पास क्या है इस तरीके से, यहाँ पर एक, हम्म, यहाँ बनाऊँ, उधर बनाऊँ, देखो इसे मिटाता हूँ, हाँ देखो मान लिया मेरे पास एक इस तरीके से यहाँ पर क्या है, कोई एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, हाँ डाइलेक्ट्रिक बोल सकते हो, एक डाइलेक्ट्रिक ऑब्जेक्ट है यूं करके, ओके। और मुझे क्या करना है, यहाँ पर कोई एक पॉइंट P है, let us say this is point P, इस पॉइंट P पर, और ये पोलराइज्ड है, यानी ये क्या है, पोलराइज्ड है, यानी इसके अंदर डायपोल है, इसके अंदर क्या है, डायपोल है, और उसके कारण, और इसका कुछ डायपोल मोमेंट होगा, P होगा, इसका जो डायपोल मोमेंट कितना है, जो P है वो क्या है, नॉट इक्वल टू जीरो है। अगर इसका dipole moment not equal to zero है तो यहां पर इसके कारण कुछ ना कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा वो हमें क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है। अब कैसे फाइंड करोगे बताओ? तो एक चीज होती है, जब भी हमको इस टाइप का चार्ज कॉन्फ़िगरेशन, या बोल सकते चार्ज कॉन्फ़िगरेशन नहीं बोलेंगे अभी, क्योंकि अभी चार्ज की हमें बात, बात ही नहीं हो रही है, हम किसकी बात कर रहे हैं, डायपोल मोमेंट की बात कर रहे हैं। लेकिन जब भी हमको इस टाइप की सिचुएशन देखने को मिलती है, हमारी चाहत क्या रहती है, हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले एक छोटे से एलिमेंट के कारण वो निकाल देते हैं जो चीज हमें चाहिए। माना यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए तो हम पहले क्या करेंगे, एक छोटे से एलिमेंट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे, फिर हम क्या कर देंगे, उसका इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है। तो क्या क्या निकल के आ जाएगा, जो पूरा मेरे पास यहाँ पर अरेंजमेंट है या पूरा सिस्टम है, उस सिस्टम के कारण यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकल के आ जाएगा। अब देखो इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना थोड़ा बहुत क्या होता है, कठिन होता है। क्यों? Because electric field is vector quantity, ये हमने बहुत पहले सीख चुके हैं, क्लास ट्वेल्थ में भी सीखा और अभी भी हमने इस लेक्चर सीरीज में भी इसको हमने सीख लिया है कि इलेक्ट्रिक फील्ड को निकालना थोड़ा बहुत क्या होता है, कठिन होता है। उसका एक अल्टरनेट वर्जन क्या होता है कि हम पहले क्या निकालते हैं, पोटेंशियल निकालते हैं, और पोटेंशियल की हेल्प से हम इजीली क्या निकाल सकते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हैं, क्योंकि हमारे पास E is equal to कितना होता है, माइनस का ग्रेडियंट ऑफ V होता है, होता है नहीं होता है, आंसर है हाँ जी होता है। तो यहां पर भी हम क्या करेंगे, हमारे हमने हेडिंग क्या डाली है, हमें डाली है इलेक्ट्रिक फील्ड, लेकिन निकालेंगे हम क्या, पोटेंशियल। क्यों? पोटेंशियल निकालना इजी होता है, अगर एक बार पोटेंशियल निकल गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, अपने आप निकल जाएगा इस फॉर्मूले की हेल्प से। तो यहां पर हम इस जो मेरे पास सिस्टम है, इस सिस्टम के कारण इस पॉइंट P पर हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। लेकिन फिर अभी प्रोसेस वही रहेगी कि मैं सबसे पहले यहां पर क्या अज्यूम करूंगा कि मेरे पास अब देखो होगा क्या ना, इसके अंदर बहुत सारे डायपोल होंगे, क्या होंगे, बहुत सारे डायपोल होंगे, होंगे नहीं होंगे, या आप मतलब विजुअलाइज कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि ये पोलराइज्ड है, दिस इज पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट। ये कैसा ऑब्जेक्ट है, पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट है, हमने यहां पर लिखा हुआ है polarised object having, let us consider a polarised object. ये कैसा है मेरा, पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट है। कैसा ऑब्जेक्ट है ये, एक पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट है, यानी इसके अंदर क्या होंगे, डायपोल होंगे, टाइनी टाइनी डायपोल, छोटे छोटे डायपोल होंगे पूरे में, ठीक है, बना नहीं रहा हूं मैं क्योंकि वो थोड़ा सा अजीब हो जाएगा, लेकिन हाँ होंगे, होंगे नहीं होंगे। तो मैं क्या ऐसा अज्यूम कर सकता हूं कि जो मेरा पूरा ऑब्जेक्ट है ये किससे मिलकर बना हुआ है, छोटे छोटे एलिमेंट्री डायपोल से मिलकर बना हुआ है, ऐसा मैं बोल सकता हूं। और मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एक डायपोल के कारण यहां पर पोटेंशियल निकाल दूंगा और इस पूरे के कारण पोटेंशियल निकालने के लिए उसे क्या कर दूंगा, इंटीग्रेट कर दूंगा। समझ में आ रही बात? देखो मैं लिख के चलता हूं, अभी तो मैंने बोला, मैं लिखूंगा और आपको बेहतर समझ में आएगा। देखना क्या, क्या बोलना चाह रहा हूं। Let me assume, let me assume, assume our polarized object, polarized object, object is made up of, made up of num, uh, made up of little dipoles, little dipoles, little elementary dipoles, little elementary, यहाँ बोलते हैं इनफाइनाइटेसिमल। अच्छा वर्ड क्या हो जाएगा, इनफाइनाइटेसिमल डायपोल, इनफाइनाइटेसिमल, इनफाइनाइटेसिमल बहुत छोटे डायपोल, इनफाइनाइटेसिमल मतलब बहुत छोटे, little infinitesimal dipoles, okay, dipoles. So we can find, we can find, क्योंकि हम एक डायपोल का इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकालते हैं, सॉरी पोटेंशियल कैसे निकालते हैं, हमको पता है, पता ही नहीं पता है। अगर मेरे पास यहाँ पर एक डायपोल इस तरीके से दिया हुआ है, पी डायपोल है, और आपसे मैं पूछूं कि इस पॉइंट पी पर डायपोल मोमेंट के, सॉरी पोटेंशियल कितना होगा, आप इजीली निकाल दोगे कितना होगा, one over four pi epsilon naught P dot R upon R square, इतना ही तो होगा, ठीक है, ये हमने पढ़ चुके हैं। अब देखो क्या है हमारे पास, let us assume our polarized object is made up of little infinitesimal dipoles, so we can find, so we can find potential, potential due to, due to one dipole, one dipole, then by whole object, then by whole object in by integration, then by whole object, then by whole object, object after doing integration, after doing integration, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। देखो एक तरीका तो ये हो सकता है, इसी को मैं ये बोल सकता हूं कि मैंने यहां पर क्या अज्यूम कर लिया, एक इनफाइनाइटेसिमल वॉल्यूम अज्यूम कर लिया। क्या अज्यूम कर लिया, ध्यान सुनना बात को, मैं इसी लाइन को ऐसे भी लिख सकता हूं। मैंने यहां पर क्या, क्या अज्यूम कर लिया, एक इनफाइनाइटेसिमल वॉल्यूम अज्यूम कर लिया, बहुत छोटा सा वॉल्यूम अज्यूम कर लिया, और, और ये पूरा जो मेरे पास ऑब्जेक्ट है ऐसे छोटे छोटे वॉल्यूम एलिमेंट से मिलकर बना हुआ है, और हर वॉल्यूम एलिमेंट का जो डायपोल मोमेंट है वो कितना है, पी है, ठीक है। ऐसा बोल सकता हूं, नहीं बोल सकता हूं मैं, आंसर है आंसर हाँ जी बोल सकता हूं। जिस तरीके से मैं ये बोल रहा हूं कि infinite dipoles having dipole moments, यहां पर मैं वो चीज लिखना भूल गया, ऐसे लिखो यहां पर हैविंग डायपोल मोमेंट्स, यहां पर लिखना having dipole moment P, small P. एक जो इनफाइनाइटेसिमल डायपोल है उसका डायपोल मोमेंट कितना है, पी है, ओके। अब मैंने यहां पर क्या दूंगा दूसरा, इसी को मैं ये लिख सकता हूं, इसमें और करके लिखना, ठीक है। देखो अगर किसी को ऐसे समझ नहीं आया तो ऐसे समझ में आ जाएगा। मैंने क्या अज्यूम कर लिया, यहां पर एक, एक इनफाइनाइटेसिमल वॉल्यूम एलिमेंट अज्यूम कर लिया, और इस इनफाइनाइटेसिमल वॉल्यूम एलिमेंट का जो डायपोल मोमेंट है वो कितना है, स्मॉल पी है। तो क्या करूंगा, पहले मैं इस इनफाइनाइटेसिमल वॉल्यूम एलिमेंट के कारण यहां पोटेंशियल फाइंड करूंगा, और पूरे के कारण पोटेंशियल निकालने के लिए इसे क्या कर दूंगा, इंटीग्रेट कर दूंगा। क्लियर हुई इतनी बात, ओके ना। अब देखो और इसको क्या बोल सकता हूं, लेट अस अज्यूम, या फिर let me assume, Let me assume a volume element, a volume element d tau prime. देखो जिन्होंने अभी तक पिछला लेक्चर देखा हो ना, प्राइम क्यों लिखा समझ में आ गया होगा, अगर समझ नहीं आया अभी मैं डिस्कस करूंगा प्राइम क्यों लिखा, ठीक है। Let me assume a volume element d tau prime and volume and dipole moment and dipole moment of d tau prime is P, ठीक है, ऐसा बोल दिया हमने। ओके, अब देखो इसको भी मैंने ऐसा क्यों बोला, डी टाउ प्राइम क्यों बोला। अगर मैं यहाँ पर एक X Y Z coordinate system assume करूं, this is my X axis, this one है Y axis and this one is my Z axis. अगर ये मेरा क्या है आर प्राइम है, तो this is my R prime vector, और यहाँ पर जहां मुझे निकालना है पोटेंशियल, दिस इज आर, ये क्या है मेरे पास आर वेक्टर है, और ये जो सेपरेशन है ये कितना है, let us say this separation is curly R, ये सेपरेशन कितना है मेरे पास कर्ली आर है, ठीक है। देखो बुक में उसने यहाँ पर ये वॉल्यूम एलिमेंट नहीं बना रखा है, क्या बना रखा है उसने, डायपोल बना रखा है, क्योंकि इसका जो डायपोल मोमेंट है वो कितना है, पी है। ध्यान सुनना बात को, क्योंकि इस वॉल्यूम एलिमेंट का जो डायपोल मोमेंट है वो कितना है, पी है, तो इसको मैं किससे रिप्लेस कर सकता हूँ, डायपोल से रिप्लेस कर सकता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। ओके, ये चीज let us say this is our dipole and इसका डायपोल मोमेंट कितना है, पी है। क्लियर हुई इतनी बात? ओके, अब देखो, अब मैं इस डायपोल के कारण इस पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकता हूँ, हाँ जी निकाल, सॉरी पोटेंशियल निकाल सकता हूँ। Now potential, potential due to P at point, at point P, ठीक, कैपिटल पी, और बैकटेन लगा रखा है, इसका मतलब हम polarization की बात नहीं कर रहे, ठीक है, ये पॉइंट पी की बात कर रहे हैं। ओके, तो कितना होता है बताओ, तो this will be equal to, अब देखो ये बहुत छोटा सा है, ये जो इसका, इसका पोटेंशियल होगा ना, बहुत छोटा सा पोटेंशियल होगा, ठीक, वो कितना होगा देखो, दिस इज dv, तो dv equal to one over four pi epsilon naught and this will be equal to, sorry into कितना आ जाएगा, P dot curly R cap divide में कितना आ जाएगा, आर स्क्वायर, यही तो होता है। तो this is potential due to this dipole, इस डायपोल का पोटेंशियल कितना आ गया यहाँ पर, इतना आ गया। And say it is some equation number 1, इसे क्या बोल दो, इक्वेशन नंबर 1 बोल दो। अब देखो हमने एक चीज पढ़ी हुई है, सिंस वी नो polarization, इसका polarization कितना अज्यूम कर रखा है हमने, पी अज्यूम कर रखा है। Since polarization is P and this polarization is known as dipole moment per unit volume. ध्यान सुनना बात को, this polarization is dipole moment, dipole moment per unit volume. क्या होता है ये, पर यूनिट वॉल्यूम के बराबर होता है, होता नहीं होता है? आंसर है हाँ जी होता है। अब if this is dipole moment per unit volume, then this thing, this dipole moment P can be written as dipole moment per unit volume P multiply by, ये कितने वॉल्यूम का डायपोल, डायपोल मोमेंट है, डी टाउ प्राइम कितने का, डी टाउ प्राइम, तो इंटू कितना आ जाएगा ये डी टाउ प्राइम आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ये लिख सकता हूं, और इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करूं, देखो इसको ऐसा लिख सकता हूं मैं, this dipole moment of this elementary volume element is equal to कितना आ गया ये P vector and this one is R prime vector. किस कोऑर्डिनेट में चल रहे हैं हम, आर प्राइम कोऑर्डिनेट में चल रहे हैं, क्योंकि सोर्स चार्ज के कोऑर्डिनेट क्या है, आर प्राइम है। तो ये क्या आएगा मेरे पास यहाँ पर, आर प्राइम आएगा, और इंटू कितना आ जाएगा ये डी टाउ प्राइम आ जाएगा, ठीक है। अब एक काम करो, इसे यहाँ से उठा कहाँ पुट कर दो, इधर पुट कर दो। ये क्या निकला मेरे पास, पी निकला, और इसे उठा कहाँ रखा, इधर रखा। देखो ये समझ में आया नहीं, नहीं आया बताओ पहले। ये क्या है मेरे पास, dipole moment per unit volume है। एकांक आयतन में कितना डायपोल मोमेंट होगा, इतना होगा। तो इतने आयतन में यानी डी टाउ आयतन में कितना डायपोल मोमेंट होगा, this multiply by d tau and this will be equal to this thing. I hope अब समझ में आ गया होगा। अब इसे उठाकर यहां से उठा कहां पुट कर दो, इधर पुट कर दो। Now equation one become this dV is equal to कितना आ जाएगा, one over four pi epsilon naught, one over four pi epsilon naught, P की जो कितना आ गया, ये पूरा चीज आ गया। ये मेरे पास क्या है देखो, this is capital P and this is R prime vector, फिर डॉट कितना आ गया ये आर कैप, और अपॉन कितना आ गया ये आर स्क्वायर, और इंटू कितना आ गया ये डी टाउ प्राइम आ गया, ठीक है। क्या आया, डी टाउ प्राइम, ध्यान देना बात को, क्या है यहाँ पर डी टाउ प्राइम है। Okay, now say it some equation number one. ये तो क्या निकला, potential at point P due to this dipole, जो पी डायपोल है उसके कारण। अब टोटल पोटेंशियल कितना निकल के आ जाएगा, now total potential, now total potential and this total potential will be integration, इसका क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन हो जाएगा। तो दिस विल बी, इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा वी, और कहां पर निकालना है, पी पॉइंट पर निकालना है, तो कितना आ जाएगा ये वी आर वेक्टर, बिकॉज यहां से कितनी डिस्टेंस पर है, आर डिस्टेंस में, इसका पोजीशन वेक्टर कितना है, आर है, तो कितना आ जाएगा V R is equal to, ये आ गया मेरे पास कितना one over four pi epsilon naught, जो कि इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा। फिर integration over a volume V, ये क्या है पूरा ऑब्जेक्ट है, उस पूरे ऑब्जेक्ट का अगर वॉल्यूम we है तो ओवर ए वॉल्यूम we आ जाएगा, और ये आ गया मेरे पास कितना P vector R prime and this is R cap, divide में कितना आ गया आर स्क्वायर, और ये कितना है मेरे पास डी टाउ प्राइम आ गया। Said is equation number three and this is the potential at point P due to our polarized object, ठीक है। मैं चाहूं तो इसे इतना ही छोड़ सकता हूं अगर मेरे को सिर्फ पोटेंशियल निकालना है कहां पर, इस पॉइंट पर। लेकिन मैं यहां पर थोड़ा सा चालाकी करके या बोल सकते हैं अपनी जो पुरानी यादों को ताजा करके मैं इस इंटीग्रेशन को जो यहाँ पर इंटीग्रेशन में लिखा है इसे मैं थोड़ा बहुत क्या कर सकता हूं, मॉडिफाई कर सकता हूं, और वो मॉडिफिकेशन हमारे लिए क्या होगा, ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, अगर आपसे कोई पूछे कि क्या ये पोटेंशियल का फॉर्मूला है इस पॉइंट पर, आपका आंसर होगा हाँ जी है। आपको क्या चाहिए, सिर्फ ये पी चाहिए यानी polarization चाहिए, और यहाँ वैल्यू पुट करो, इंटीग्रेट करो, आपका क्या निकल जाएगा, इस पॉइंट पर पोटेंशियल निकल जाएगा। एक बार पोटेंशियल निकला, इसे आप क्या करोगे, इसका ग्रेडियंट निकालोगे तो minus of gradient of potential क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, तो क्या निकल के आ जाएगा वहां पर, उस पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकल के आ जाएगा। लेकिन यहां पर अगर मैं थोड़ा बहुत इसको मॉडिफाई करूं, मैं इस जो इक्वेशन नंबर थ्री है यहाँ बोल सकते हैं, यहाँ पर जो इंटीग्रेशन है इसे मैं क्या करूँ थोड़ा बहुत मॉडिफाई करूं तो यहाँ मेरे पास कुछ नई चीजें देखने को मिलती हैं जो क्या होती हैं और ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो ये चीज लिखिए, उसे मिटा दूं मैं, ठीक है। देखो अब देखो तो क्या हो जाएगा यहाँ से मेरे पास ये चीज है। अब सिंस we know, एक चीज ध्यान से देखना, since we know gradient of, gradient of किसका, वन बाई कर्ली आर। अब ग्रेडियंट देखो डिफरेंशिएशन किस कोऑर्डिनेट सिस्टम में होगा, सोर्स वाले में, तो सोर्स वाले कोऑर्डिनेट सिस्टम में जो मेरे पास कोऑर्डिनेट है वो कैसे प्राइम वाले हैं, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये डेल प्राइम आएगा। डेल प्राइम क्यों लिखा, बिकॉज दिस थिंग, क्योंकि यहां पर सब प्राइम प्राइम चला है, जो डिफरेंशिएशन होगा वो भी कहां होगा, प्राइम कोऑर्डिनेट में होगा। समझ में आई बात, ओके। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, प्राइम कोऑर्डिनेट का मतलब इसमें होगा ना डिफरेंशिएशन, ठीक है। ये कहां है, प्राइम कोऑर्डिनेट में लेगा। अगर मैं इसको आर लेता उसको आर प्राइम लेता तो यहाँ पर जो डिफरेंशिएशन होता है, इसका मतलब क्या हुआ, डिफरेंशिएशन होगा ना, तो डिफरेंशिएशन किस किसमें होता है, एन प्राइम में होता है। लेकिन इसके लिए मेरे पास जो सोर्स चार्ज के हम बोलते हैं जो सोर्स है, ये सोर्स है ना, क्योंकि इसके कारण मुझे यहाँ पर क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो जो सोर्स है वो कहाँ है, प्राइम कोऑर्डिनेट में डिफाइन कर रखा है हमने, तो यहाँ पर क्या आएगा, प्राइम आएगा, ठीक। And this will be equal to किसके बराबर होगा ये, हम सब जानते हैं, this will be equal to R cap divided by R square के बराबर होगा, होगा नहीं होगा, सिंपल सा क्या करो, डिफरेंशिएट कर दो, ओके। तो कितना आएगा ये, इतना आएगा, इतना ही आएगा ना, एक मिनट यार, माइनस आना चाहिए क्या, माइनस आना चाहिए ना, इसको ऐसे करेंगे, रुको थोड़ा मैथमेटिक्स लगानी पड़ेगी यहाँ पे, ऐसे सॉल्व नहीं होगा क्योंकि ये आर प्राइम में है ना, और ये क्या है, ये है। इसको मुझे इस आर को इन दो आर के टर्म में लिखना पड़ेगा, ठीक। मैं यहाँ पर कंफ्यूज हो रहा था कि अगर मैं इसको सीधे करता तो होता ही नहीं यार। देखो ऐसे होगा ना, कुछ ऐसा है मेरे पास, ये डायपोल है, दिस इज माई डायपोल, और ये मेरे पास क्या है, कर्ली आर है, और ये मेरे पास क्या है, ओरिजिन है, ओ है, ठीक है। और ये चीज़ क्या है मेरे पास, दिस इज आर प्राइम, और ये मेरे पास क्या है यहाँ से यहाँ तक, this one is R, okay. देखो यहाँ से मेरे पास R prime vector plus curly R is equal to कितना आ गया, ये आर वेक्टर आया। तो यहाँ से मेरे पास curly R is equal to कितना आ गया, आर माइनस आर प्राइम आ गया, ठीक है। ऐसा मैग्नीट्यूड देखूंगा तो इसका मैग्नीट्यूड इक्वल टू कितना आ गया, ये आ गया मेरे पास कितना, magnitude of this is R minus R prime आ गया, ठीक है, ऐसा कुछ आया। अब देखो इसको क्या लिखता हूँ, देखो इसको ऐसा लिख सकता हूँ कैसे, ये तो होता है इतना ही है, कितना होता है आर कैप डिवाइड में कितना आ जाएगा, आर स्क्वायर आ जाएगा, होता इतना ही है, लेकिन होगा कैसे वो देखो पहले। तो अगर मैं यहाँ पर ये लिखूँ दिस इज आर प्राइम, और इसको क्या लिखूंगा, one divided by this thing, ये कितना है मेरे पास देखो, this is R square minus sorry R vector magnitude में, ठीक है, आर वेक्टर माइनस का this is R prime vector, ऐसा कुछ है, and this will be equal to, इसका क्या करोगे आप, डिफरेंशिएशन, ओके। तो अगर डिफरेंशिएशन करोगे इसका तो कितना आ जाएगा मेरे पास, ये आएगा मेरे पास कितना, वन बाई आर स्क्वायर, यानी स्क्वायर स्क्वायर हो जाएगा ये, one by R vector minus R prime का स्क्वायर, फिर इसका क्या होगा, डिफरेंशिएशन होगा, और यहाँ पर इसका तो जीरो हो जाएगा, इसका क्या तो माइनस वन हो जाएगा, और ये माइनस का आएगा, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा। फिर क्या आएगा, यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, यहाँ बोल सकते हैं किस डायरेक्शन में, आर डायरेक्शन में, यानी इस डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर, यहाँ बोल सकते हैं इस डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर। तो इस डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर कितना होगा मेरे पास, सिंपल आर कैप होगा, नहीं होगा, आर कैप होगा, ठीक है, समझ में आई बात। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ से मेरे पास डेल प्राइम इंटू इसलिए कितना है मेरे पास, यही है one by curly R is equal to, ये आ गया मेरे पास कितना, simple this is R vector divide में कितना आ गया, ये आर स्क्वायर आ गया, ठीक है, ये होगा, ओके। ये मेरे को याद था लेकिन ऐसे ही निकल के आएगा, ये हमको पता चल गया, ओके ना। अब एक काम करो, इसकी जगह इसकी जगह मैं यहाँ पर ये पुट कर सकता हूँ, नहीं पुट कर सकता हूँ इक्वेशन थ्री में। Now equation three become, now equation three become, equation three क्या बन जाएगी देखो, तो यहाँ मेरे पास कितना आ जाएगा, ये V R is equal to one over four pi epsilon naught and this is integration over a volume V and this one is P आर प्राइम डॉट इसकी जगह R cap divided by R square, इसकी जगह पुट कर दूंगा मैं, ये पुट कर दूंगा, यानी ग्रेडियंट ऑफ किसका वन बाई करली आर और इंटू कितना आ गया ये डी टाउ प्राइम आ गया। आया नहीं आया? आंसर है हाँ जी आया। एंड सेड इस इक्वेशन नंबर फोर, इसे क्या बोल दो, इक्वेशन नंबर फोर बोल दो ना। अब यहां पर हम क्या लगा सकते हैं, बहुत समय पहले की बात है, हमने कुछ प्रोडक्ट रूल पढ़े थे। उन प्रोडक्ट रूल में से एक रूल कुछ ऐसा था कि ग्रेडियंट ऑफ या फिर divergence of F A, F यहां पर क्या है, स्केलर फंक्शन है और ए क्या है मेरे पास वेक्टर फंक्शन है। और मैंने जब आपको ये पढ़ा था, मैंने ये बोला था कि ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना है और इसकी वैल्यू कितनी थी हमारे पास, कुछ ऐसा था कि F into divergence of A, F into divergence of A, फिर plus A dot gradient of F. ये आंसर निकल गया था, इसका आंसर आज ही निकल के आया था ना। अब यहां पर इस पर्टिकुलर केस में मेरे पास वेक्टर के जो कितना है पी आर प्राइम है और स्केलर के जो कितना है वन बाई आर है, है या नहीं है? आंसर है हाँ जी है। तो देखो यहां से मेरे पास gradient of sorry divergence of F के जो कितना है वन बाई आर है और वेक्टर के जो कितना है मेरे पास पी वेक्टर है। अभी खाली पी वेक्टर लिख दूं या आर प्राइम है, दिमाग में रखो, okay. And this will be equal to, ये कितना हो जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा मेरे पास कितना one by R and this thing is gradient of sorry divergence of P और फिर प्लस कितना आ गया यहाँ पर, ये मेरे पास ए है, ए मतलब क्या हो गया पी वेक्टर हो गया, फिर डॉट कितना आ गया ये gradient of one over R आ गया, ठीक है। देखो यहाँ पर जो ये चीज है इंटीग्रेशन के अंदर यही तो है, ये वाली जो लास्ट में है, तो अगर मैं इस टर्म को लिखूं तो ये मेरे पास अगर मैं P vector dot gradient of one over R लिखूं then this will be equal to gradient of one by R और इंटू पी, और फिर ये इधर अगर माइनस हो जाएगा तो this will be equal to one by R और ये कितना आ गया मेरे पास डाइवर्जेंस ऑफ, सॉरी इसको ग्रेडियंट नहीं है डाइवर्जेंस है, तो कितना आया डाइवर्जेंस ऑफ पी आ गया। आया नहीं आया? आंसर आज ही आया। एक चीज और, यहाँ प्राइम में है तो ये प्राइम कर दो इन सबको, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक। यहाँ दिमाग में होना चाहिए कि किस कोऑर्डिनेट सिस्टम में चल रहे हैं हम, प्राइम कोऑर्डिनेट सिस्टम में चल रहे हैं, ठीक। तो दिस इज प्राइम, ओके ना। अब यहां पर इसकी जगह, इस पूरे की जगह ये पुट कर सकता हूं, तो पुट कर दो फटाफट। तो इक्वेशन नाउ इक्वेशन फोर बिकम, इसमें डाल दूं मैं, देखो now equation four become, now equation four बिकम्स क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसकी जगह ये पुट कर दो, तो यहाँ से मेरे पास V R vector is equal to one over four pi epsilon naught and पहले ये पुट करोगे फिर ये पुट करोगे फिर डी टाउ आ जाएगा। ओके, तो ये इंटीग्रेशन के अंदर कितना आ गया, ओवर ए वॉल्यूम भी ये पूरा चीज आएगा। ये मेरे पास क्या देखो, तो this is del prime dot and this is P vector into one by R, ऐसे लिखता हूँ मैं इसको मैं। फिर कितना आएगा minus and this one is one by R, और ये कितना आ गया मेरे पास डाइवर्जेंस ऑफ वेक्टर पी, और यहाँ पर ये कितना आ गया डी टाउ प्राइम आ गया। आया नहीं आया? आंसर है हाँ जी आया। अब देखो यहाँ से मेरे पास V R is equal to one over four pi epsilon naught, now bracket के अंदर पहले इसके साथ फिर इसके साथ इंटीग्रेशन। ओके, तो over a volume V, this is dot and this one is P upon R and d tau prime, ठीक है, एंड फिर minus again integration over a volume V and this one is one by R and this is del dot, ये कितना है मेरे पास पी आया, एंड फिर यहाँ पर कितना आ गया ये डी टाउ प्राइम आ गया। आया नहीं आया? आंसर है हाँ जी आया। अब देखो यहाँ पर क्या लगा दो, एक बार डाइवर्जेंस थ्योरम निकाल दो। From divergence theorem, divergence theorem, divergence theorem से क्या हो जाएगा ये इंटीग्रेशन, देखो डाइवर्जेंस थ्योरम होती क्या है, integration of divergence of any vector A over a volume V is equal to कितना होता है मेरे पास, close integration A dot n cap into D S होता है, जहां एन कैप क्या होगा उस सरफेस के परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर होगा। ऐसा होता है नहीं होता है? आंसर है हाँ जी होता है। इसको डी एस भी लिख देते हैं, डी ए भी लिख देते हैं, ठीक है, आपकी मर्जी। तो इसे उठाकर यहाँ रख दो, यानी इसको यहाँ पर अप्लाई कर दो, तो इस टर्म में अप्लाई करो तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ से मेरे पास, तो ये आ गया मेरे पास कितना, V R is equal to one over four pi epsilon naught and this bracket is closed, sorry <laughs> bracket, और ये इंटीग्रेशन क्या था, ये क्या होगा surface integral over a surface S, और ए एक ही जगह कितना है, पूरा टर्म एक ही जगह है, तो कितना आ गया ये पी वेक्टर अपॉन आर, फिर कितना आएगा डॉट एन कैप और इंटू कितना आ जाएगा डी ए आ जाएगा, और फिर ये क्या है माइनस है, इस माइनस को अंदर ले जाओ तो कितना हो गया प्लस हो गया ये कितना होगा प्लस, और अंदर कितना बच गया ये volume V, and this one is minus का डाइवर्जेंस ऑफ वेक्टर पी और अपॉन कितना आ गया ये आर आ गया, और इंटू कितना आ गया ये डी टाउ प्राइम आ गया, and this bracket is closed. अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ से मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा, वी आर निकल के आ जाएगा। देखो तो यहाँ से मेरे पास V R is equal to आ गया मेरे पास कितना, देखो one over four pi epsilon naught and this is integration over a surface S and this is P dot n cap, P dot n cap और अपॉन कितना आ गया आर और इंटू डी ए, फिर प्लस यहाँ पर कितना है देखो one over four pi epsilon naught One over four pi epsilon naught, this is volume integration, और ये कितना आ गया यहाँ पर माइनस का डेल डॉट या फिर gradient, sorry divergence of P divide में कितना आ गया आर आ गया, और इंटू कितना आ गया डी टाउ प्राइम आ गया। ऐसा आया नहीं आया? इस इक्वेशन को बोल दो या फिर ओके, इस क्वेश्चन नंबर कितना हो गया ये फाइव हो गया। अब देखो ध्यान से देखो इस इक्वेशन को, यहां पर सिर्फ हम तुक्के टाइप का लगा रहे हैं, ठीक है। यहां पर जो ये लास्ट इक्वेशन आई ना, यहां पर हमें तुक्का टाइप का लगाएंगे, यहां बोल सकते हैं कि अनुमान लगाएंगे। देखो अनुमान कुछ ऐसा लगाएंगे कि सिंस we know, अगर मैं किसी भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए पोटेंशियल निकालना चाहता हूं तो कैसे निकालता हूं, कोई ऐसा निकाल, ध्यान देना बात को, एक अच्छी बात है और बहुत अच्छी बात है, कुछ ऐसी है कि potential due to any charge distribution V R is equal to क्या होता है, one over four pi epsilon naught integration, this is rho R, यानी यहाँ पर चार्ज डेंसिटी आती है, डिवाइड में कितना आता है आर आता है, और यहाँ कितना आता है डी टाउ आता है। ऐसा आता है नहीं आता है? हाँ जी आता है। अब देखो, और ये वॉल्यूम भी है, ये क्या है वॉल्यूम भी है, तो ये क्या है वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी है, है या नहीं है? अगर मैं यहाँ पर सरफेस लिखता, सरफेस लिखता और यहाँ पर क्या आता सिग्मा आता, ऑब्वियसली बात है, तो ये क्या होती है सरफेस चार्ज डेंसिटी होती है। अब एक बार इसको देखो, फिर इन दोनों को देखने की कोशिश करो। देखो इन दोनों में क्या आइडेंटिटी है, यहां पर क्या है ये one over four pi epsilon naught, यहां भी क्या है one over four pi epsilon naught, यहां क्या है ये आर है, और यहां पर अगर सिग्मा है तो ये कितना है डी आएगा, ठीक है, सरफेस चार्ज के केस में। तो यहां क्या है ये आर है, तो यहां क्या आया डी आया। तो ये जो चीज यहां पर निकल के आई है, this is this thing something which is related to charge density, और वो चार्ज डेंसिटी कहां पर होगी सरफेस पर, तो इसको हम क्या बोलते हैं सरफेस चार्ज डेंसिटी बोलते हैं। तो जो है पी डॉट एन कैप लिखा है ना, ये क्या है सरफेस चार्ज डेंसिटी है। इसको हम ऐसे ही बोलते हैं, एक नया वर्ड देते हैं, that is surface bound charge density, ठीक है। इसमें जो इंटीग्रेशन में पहला टर्म है, this term is representing potential due to surface bound charge density. समझ में आई बात, कहां से आया? एक टाइप का हमने क्या लगाया कंपैरिजन कराया दोनों को, दोनों क्या कराया कंपैरिजन कराया, और हमने पाया कि ये जो टर्म है एक्चुअल में किसके एनालॉजी है, यहां पर सरफेस चार्ज के एनालॉजी है। अब यहां पर मैं सरफेस चार्ज की बात करूं तो उस सरफेस चार्ज को हम नाम देते हैं, क्या नाम देते हैं सरफेस बाउंड चार्ज डेंसिटी। यहां पर क्या आता है चार्ज डेंसिटी आती है, लेकिन इस पर्टिकुलर केस में जो हम केस पढ़ रहे हैं दैट इज पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट की बात हो रही है ना, तो यहां पर क्या होगा दैट इज अगर यहां क्या सरफेस चार्ज है तो यहां पर क्या आएगा बाउंड सरफेस चार्ज या फिर सरफेस बाउंड चार्ज, इसको ये बोल सकते हैं सरफेस बाउंड चार्ज डेंसिटी। तो ये चीज है वो क्या है सरफेस बाउंड चार्ज डेंसिटी है, और जो पूरा का पूरा टर्म है इसे हम क्या बोलते हैं potential due to surface bound charge. Similarly यहां पर, यहां पर अगर ये डी टाउ है तो यहां पर क्या आता है, अगर उसको डी टाउ लिखूं यहां पर तो यहां क्या होता है ऑब्वियसली बात है रो होता, यानी यहां क्या होती है वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी होती। तो इस पर्टिकुलर केस में ये जो टर्म यहां पर लिखा हुआ है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा चार्ज डेंसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। और चार्ज डेंसिटी कौन सी वाली होगी, volume bound charge density. कौन सी वाली होगी? Volume bound charge density. और ये जो पूरा टर्म है यहां से लेकर यहां तक, ये टर्म किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा? Potential due to volume bound charge density. समझ में आई बात आपको? ओके, अब देखो तो यहां पर थोड़ा लिख-, लिखूंगा मैं, फिर अच्छा समझ में आएगा। तो यहां पर दो चीजें आई, तो दो चीजें क्या क्या आई मेरे पास? एक तो क्या निकल के आया, पी डॉट एन कैप निकल के आया। बहुत ध्यान से देखना बात को, एन कैप क्या परपेंडिकुलर सरफेस है, पी डॉट एन कैप निकल के आया and this is equal to, और ये कहां पर है? सरफेस पर है। कहां पर है ये? सरफेस पर है, surface and this is equal to sigma B. क्या बोलते हैं इसको? सिग्मा बी बोलते हैं। इसका नाम क्या है? Surface bound charge density. नाम क्या है? Surface bound charge density या सिंपल surface bound charge. क्या बोलते हैं इसको? Surface bound charge बोलते हैं। दूसरी चीज क्या निकल के आई? ये चीज निकल विथ नेगेटिव साइन। क्या है मेरे पास? देखो, माइनस का divergence of P, divergence of P, P for polarization, okay, and this is equal to rho B. और इसे हमने क्या बोला? Volume bound charge. क्या बोला हमने इसको? Volume bound charge बोला। ओके, तो यहां से एक इंडिकेशन क्या मिलता है हमको? हमें यह मिलता है जब भी हम किसी पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट की बात करते हैं तो पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट के अंदर दो टाइप की चार्ज डेंसिटी हो सकती है। ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, अभी अभी हमने देखा नहीं है कि bound charge कैसा होगा, कैसे आया, ये हमें कुछ पता नहीं है। मैं ये मान रहा हूं कि हमें कुछ पता नहीं है कहां से bound charge आया, कैसे आया, लेकिन मैथमेटिकल कैलकुलेशन ये बोलती है कि किसी भी पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट के अंदर दो टाइप की चार्ज डेंसिटी हो सकती है। कौन कौन सी? एक हो सकती है कौन सी? Surface bound charge density, जिसको हम ऐसे डिफाइन करेंगे, और दूसरी हो सकती है कौन सी? Volume bound charge density, जिसको हम ऐसे डिफाइन करेंगे। ओके, तो किसी भी एक पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट के कारण किसी पॉइंट P पर पोटेंशियल दो चीजों की वजह से हो सकता है, हो सकता है, एक due to surface bound charge and एक due to volume bound charge. तो ये जो टर्म है ये वाला, तो this is potential due to, this thing is potential due to surface bound charge, surface bound charge, and this thing is potential due to, potential due to volume bound charge, volume bound charge. ठीक है, क्लियर है बात। अब देखो इसको मॉडिफाई कर सकते हो आप, क्योंकि इसकी जगह ये पुट कर दो और इसकी जगह ये पुट कर दो। तो यहां से मेरे पास पोटेंशियल फाइनली क्या निकल के आ गया, V R is equal to, this is one over four pi epsilon naught and this is close integration over surface S. ये क्या आया, सिग्मा बी अपॉन कितना आया, आर आया, और ये कितना आएगा, डी ए प्राइम होगा। ये एक चीज ध्यान देना, ये क्या होगा, डी ए प्राइम, क्योंकि प्राइम कोऑर्डिनेट में चल रहे ना, क्या होगा, डी ए प्राइम होगा। फिर क्या आएगा, plus potential due to volume charge density, sorry volume bound charge, This is over a volume V, और कितना आ गया मेरे पास रो बी अपॉन आर, और ये कितना आ गया मेरे पास डी टाउ प्राइम आ गया। Okay, and this is my final answer for potential. अब यहाँ पर आपको एक चीज बड़ी गौर से देखने वाली बात यह है, गौर से समझने वाली बात यह है, अगर मैं आपसे बोलूं कि कोई मेरे पास एक पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट है और उसके लिए polarization P दिया हुआ है, polarization आपको पहले से दिया होगा, P दिया होगा आपको पहले से, या तो कांस्टेंट दिया होगा या फिर कुछ वेरिएबल दिया होगा, ठीक है। और मैं आपसे बोलूं कि उस पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट के कारण किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करो, तो आप कैसे फाइंड करोगे? सबसे पहले क्या फाइंड करोगे? सबसे पहले आप उन दोनों के लिए बाउंड चार्ज निकालोगे कि उसका surface bound charge क्या होगा और उसका volume bound charge क्या होगा। अगर आपके पास बाउंड चार्ज डेंसिटी निकल के आ गई, टोटल बाउंड चार्ज डेंसिटी निकल के आ गई, तो आपको क्या पता है, आप सिंपल से चार्ज डेंसिटी पता है। और अगर आपके पास किसी चार्ज कॉन्फ़िगरेशन के लिए चार्ज डेंसिटी पता है, तब उसके इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना आपके लिए बाएं हाथ का खेल है, क्योंकि आपने गॉस लॉ में ये तो पढ़ा है ना, अभी तक ये तो पढ़ के आ रहे हैं कि अगर आपके पास क्या है, चार्ज डेंसिटी पता है, वो चाहे सरफेस चार्ज डेंसिटी हो या फिर वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी हो, अगर ये दो चीजें आपको पता है तो इस टाइप के चार्ज कॉन्फ़िगरेशन के लिए क्या आप इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं कर फाइंड नहीं कर सकते? आंसर है हाँ जी कर सकते हैं, सिंपल सी बात है। अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास क्या है, एक यहाँ पर एक कोई ऐसा अज्यूम कर लो कि मेरे पास क्या है, एक स्फीयर है यूं करके, ओके, खाली एक अजम्पशन ले रहे हैं, ठीक है, और इस अजम्पशन के लिए मेरे पास, और इसके अंदर कोई चार्ज नहीं है, इसके अंदर कोई चार्ज नहीं है, लेकिन इसके सरफेस में कुछ सरफेस चार्ज डेंसिटी दे रखी है, ओके, पोलराइज्ड स्फेरिकल सेल है और इसके सरफेस में कुछ सरफेस चार्ज डेंसिटी है, मान लिया कुछ भी है, ठीक, कुछ है आपको दे रखी है, क्या आप इसके कारण इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते हो? आंसर आज ही निकाल सकते हो। या फिर आपको, आपको इसके लिए polarization दे रखा है, कैपिटल पी दे रखा है, क्या दे रखा है, कैपिटल पी दे रखा है, तो कैपिटल पी दे रखा है तो आप यहां से क्या निकाल सकते हो, सिग्मा बी निकाल सकते हो। सिग्मा बी निकाल लोगे तो क्या निकल के आ जाएगा, इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी निकल के आ जाएगी। अगर सरफेस चार्ज डेंसिटी पता है तो गॉस लॉ की हेल्प से इस पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते हो? आंसर है हाँ जी निकाल सकते हो, बहुत सिंपल सा केस है, ठीक, क्लियर हुई इतनी बात। तो इस टाइप के क्वेश्चन आगे हम क्या करेंगे, देखेंगे। लेकिन एक यहां पर जो आपके मन में जो बात रहेगी होगी वो ये है कि सर ये आया कहां से, जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी है, इसके हमने मतलब देखे नहीं ना, हमने अभी तक क्या देखे हैं हमने यहाँ पर, ये सीधे क्या हुआ, हम एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर रहे थे, एक्चुअल में अभी हो क्या रहा था, हम क्या निकालने जा रहे थे, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने जा रहे थे, और करते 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 हम कहाँ पहुंचे, इस सिचुएशन में पहुंचे। और इस सिचुएशन में जाके हमको ये पता चला, ये आभास हुआ कि यहां पर कुछ चार्ज ऐसी होती है, यानी दो टाइप के चार्ज हो सकते हैं यहाँ पर, एक surface bound charge और एक volume bound charge. अभी तक हम सिर्फ ये बोल सकते हैं हो सकते हैं, ठीक है, अभी तक हमने कंफर्म नहीं किया, देखा नहीं हमने उसको। अब हमारा काम क्या है कि फिजिकली उसको देखना, या बोल सकते हैं physical interpretation of bound charge, या भी बोलते हैं surface bound charge and volume bound charge, जो क्या होगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा। तो फटाफट हिंट डालो क्या, surface bound charge and volume bound charge. और एक बार जब हम इसको पढ़ लेंगे उसके बाद इसको देखेंगे हम, इससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। हमको क्या दिया होगा, कोई एक मटेरियल दिया होगा, बोल सकते हैं एक पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट दिया होगा, उसके लिए हमको polarization दिया होगा और हमें बोला होगा कि इस पोलराइज्ड ऑब्जेक्ट के कारण किसी पॉइंट P पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करो, फाइंड करो, या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या करो, फाइंड करो। आपका पहला एम क्या रहेगा, जब भी ऐसा क्वेश्चन दिया हो सबसे पहले bound charge निकालना, surface bound charge निकालना, फिर बाउंड, volume bound charge निकालना, फिर दोनों के कारण क्या निकाल देना, उस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल देना, जो किससे सॉल्व होगा, सिंपल सी बात है गॉस लॉ से क्या होगा, सॉल्व होगा। ठीक, तो ये क्या हो गया आज का हमारा लेक्चर होगा। एक चीज और, बीच में एक बार मैं थोड़ा फंबल मार गया या बोलते हैं भूल गया, जहां पर मेरे पास क्या निकालना था, ये चीज निकालना था हमको कि gradient of one by R निकालना था, and this is equal to R prime over R square. इसको मैं बिना देखे आ गया था कि ये कैसे आया, मैंने सोचा इसको सीधे सॉल्व करके ये आ जाएगा, लेकिन मैंने जब अभी यहाँ पर देखा तो ये कैसे कैसे सॉल्व हो जाएगा, ये तो किसमें है, आर में है या आर प्राइम में है, तो इसको सॉल्व नहीं कर सकते ना हम सीधे सीधे, इसको किसमें रखना पड़ेगा हमको, आर प्राइम के टर्म में रखना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर थोड़ा मैं कंफ्यूजन हो गया था, उसके लिए मैंने किताब की झलक देखी। ओके, कभी कभी हो जाता है। एक्चुअली मेरे को पहले से देख के आना चाहिए था, लेकिन जब मैं इस लेक्चर की प्रिपरेशन कर रहा था लेकिन उस टाइम मेरे को ये ख्याल आया ही नहीं। मैं griffith से पढ़ रहा था, उसने सीधे ही लिखा था, मैंने सीधे ये क्या कर लिया, मैं दिमाग में बैठा लिया कि ऐसे होगा, लेकिन जब मैं यहाँ पर सॉल्व कर रहा था तो उससे मेरे को लगा कि ओ यहाँ पर तो नेगेटिव साइन आएगा, तो उसको कैसे रिजॉल्व करूंगा, लेकिन वो नेगेटिव साइन कहाँ हो जाएगा, जब इसको मैं आर प्राइम के टर्म में लिखूंगा तो वो सब क्या हो जाता है, सही हो जाता है। क्लियर बात, जो कि मैंने आपको वहां पर करके दिखाया। ओके, और नेक्स्ट टाइम से मैं ये कोशिश करूंगा कि मेरे को ऐसे बीच में किताब को झांकने की जरूरत ना पड़े। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।